प्रतिक्षास केचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे ओरियो बिस्किट के पेस्ट्री यानि की ओरियो बिस्किट पेस्ट्री जो बड़े आसाने से हम घर पे ही बना सकते हैं और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आती है उसके लिए हमें चाहिए ओरियो बिस्किट यहां मैंने 15 ओरियो बिस्किट लिए है दूद हाफ कब विप क्रीम हाफ कब हाफ टीस्पून बेकिंग पाउडर चेरीज इसे मैंने बारिक कट कर लिया है यह हमें गार्निशिंग के लिए चाहिए यह चेरी इसे मैंने कट नहीं किया है और चॉकलेट यहाँ मैंने मिक्सर जाब लिया है पहले हम बिस्किट को इस तरह से तोड़के इसमें डालेंगे यहाँ मैंने सारे डिस्किट्स डाले है अब हम इसमें दूट डालेंगे हाफ को और इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे अब हमें इसे पीसना है और इसकी पेस्ट त्यार करनी है अब देख सकते हैं इसे मैंने पीस लिया है यहाँ मैंने एक केक का मोल्ड लिया है राउंड वाला इसमें मैंने बटर पेपर लगाया है और इसे और इसे ग्रीस कर लिया है अब देख सकते हैं अब हम इसमें यह पैटर डालेंगे इसे अब थोड़ा इस तरह से टाप कर लेंगे और इसे अब हम कुकर में बेक करेंगे कुकर में बेक करने के लिए पहले हमें कुकर में नीचे नमक डालना है अब हम इसे गैस में रग देगे कुकर के लिए प्रिक कर लिए लिए दो मिनिट निकाल लेंगे अब देख सकते हैं मैंने यहाँ इसे कुकर में रक दिया है Mr. Wake City इसकी सीटी निकाल लेंगे और इसे 10-12 मिनिट के लिए सिर्फ हम बेक करेंगे क्योंकि इसे बेक होने के लिए ज्यादा टाइम नहीं लगता है केक बेक होने तक हम हमारी विप क्रिम बनाएंगे उसके लिए मैं एक बावल में ये क्रिम डालूंगी वो केक को हमें कम आज पर बेक होने देना है गैस की आज हमें पूरी तरह से कम रखनी है आपके पास इलेक्ट्रिक बिटर हो आप उससे यूज कर सकते नहीं तो ये हैंड बिटर है जिसके आप विप क्रिम बनाएंगे इस तरह से इसे हमें मिक्स करते रहना है हम देख सकते दीरे दीरे क्रीम गाड़ी हो रही है इसे इस तरह से चलाते लाना है हम देख सकते क्रीम हमारी लगबग तयार हो चुकी है इसे हम साइड में रख देंगे 12 मिनिट हो चुके हैं हम हमारा पहले केक चेक कर लेंगे आप देख सकते हैं बेस हमारा तयार है अब हम इसे प्लेट में निकालेंगे पाच मिनिट के लिए पहले हम इसे थोड़ा थंडा होने देंगे और फिर एक प्लेट में निकालेंगे हम एक प्लेट लेंगे इसे इसके उपपर इस तरह से रखे इसे उल्टा कर लेंगे बटर पेपर हम इस तरह से निकाल लेंगे बेस को हम और थोड़ा थंड़ा होने देंगे और फिर इसे कट करेंगे कि इस यहां साइड में रपके थंड़ा होने देंगे तब तक कि क्रीम जो है इसे यां मिक्स करेंगे इस तरह से यह मिक्स होने के बाद इसे हमें फ्रीज में रखना है सेट होने के लिए 5-10 मिनट के लिए हम देख सकते हैं प्रीम हमारी ट्यार हो चुकी है यह पूरी तरह से गाड़ी हो गई है जैसी होती है अब हम इसे फ्रीज में रख देंगे 10 मिनट के लिए अब हम इसे कट करेंगे अब देख सकते हैं इसे मैंने इस तरह से दो पीसेस में डिवाइड किया है अब देख सकते हैं या मैंने पाइपिंग बैग में विप क्रीम जो हमने बनाई थी वह मैंने डाल ली है अब हम इसके उपर से यह क्रीम लगाएंगे एक नाइफ से इस तरह से स्प्रेट करेंगे अब हम इसके उपर से यह चॉकलेट डालेंगे आप गार्णिशर से किसी भी तरह से कर सकते हैं आपको जैसा पसंद है इसके उपर से मैं बारी कटी होईगे चेरी डालूंगे जिससे पेस्ट्री को और अच्छा टेस्ट आजाएगा इसके उपर हम यह सेकेंड लियर रखेंगे इस तरह से यह देखने में भी बहुत प्यारी लगेगी और खाने में और टेस्टी लगेगी इसके उपर से आप और विप क्रीम लगाएंगे और नाइफ से इस तरह से स्क्रेट करेंगे आपको परसंद आप थोड़ा थोड़ा इसे साइट से इस तरह से लगा सकते हैं इसके उपर से हम यह चॉकलेट डालेंगे इसके उपर से हमने चॉकलेट डाल ली है इसे अब मैं छोटे प्लेट में निकालूगी अब देख सकते हैं इसे मैं फ्लेट में निकाल लीए हैं इसे अब हम डेकोरेट कर सकते हैं जैसे की मैं आयए फिलावर बनाऊंगी इस तरह से और इसके अपर हमें चेरी रखेंगे अब हम इसे सर्फ करेंगे तयारे हमारी ओरियो पेस्ट्री आपको मेरे रिशी पे पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बिल आइकन दबना ना भूले Thank you friends क्यों से सकति प्यारे क्या छroऽ नइकन वुले ओूले कीज़ी